अगर आपके पास भी jiofiber का राउटर है तो राउटर के पीछे जो ये सारी जो पोर्ट्स दी गई हैं और यहाँ पर बटन्स दिए गए हैं, तो इसको कैसे आप daily life में आप यूज कर सकते हो, तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी बताया हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो सबसे पहला जो तरीका यहाँ पर आप अपने स्मार्टफोन यूएसबी केबल के थ्रू कनेक्ट करके आप यहाँ पर चार्जिंग के लिए आप यूज में ले सकते हो। आप जो ये दो यूएसबी पोर्ट्स दिख रहे हैं, इसमें आप यहाँ पर पेन ड्राइव या फिर आप एक्सटर्नल हार्ड डिस्क आप लगा सकते हो। और इसको यहाँ पर पेन ड्राइव और एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लगाने के बाद आप ऐसे डेटा ट्रांसफरिंग के रूप में आप यहाँ पर यूज कर सकते हो। इसको आप लोग यहाँ पर डेटा स्टोर करने के रूप में यूज कर सकते हो। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर इथरनेट पोर्ट्स दिए गए हैं। इन पोर्ट्स का आप यहाँ पर यूज ऐसे कंप्यूटर या लैपटॉप में आप इंटरनेट को कनेक्ट करके आप यहाँ पर चला सकते हो। और दूसरा जो तरीका है यहाँ पर इसको ऐसे वाईफाई एक्सटेंडर की तरह भी आप यूज कर सकते हो। इसे इसके बाद जो यहाँ पर पोर्ट्स दिए गए हैं, इसमें आप यहाँ पर टेलीफोन केबल जो आता है जियो राउटर के साथ ही, देखो ये वाला जो कि है जियो राउटर के साथ ही केबल आता है, इसको यहाँ पर कनेक्ट कर दो। इसका जो दूसरा एंड है यहाँ पर टेलीफोन या लैंडलाइन जो फ़ोन होता है उसमें यहाँ पर कनेक्ट करके आप इनकमिंग या आउटगोइंग कॉल यहाँ से कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में वीडियो दे दिया, वहाँ से जाके देखो कैसे यहाँ पर स्मार्टफोन के जरिए यहाँ पर वाईफाई से कनेक्ट करके यहाँ पर कॉल किया जाता है। ये एक तरह से जियो राउटर को रीसेट करने के लिए यहाँ पर अंदर में छोटा सा बटन दिया हो रहा है, तो इसको
अगर आपको jiofiber से रिलेटेड पॉपुलर वीडियो को देखना है इस चैनल पर तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, वहां से जाके आप देख सकते हो।
अगर आपको ये वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।